जय श्री राम भक्तजनों। बसा लो मन मंदिर में राम, तेरे सब पूर्ण होंगे काम। प्यारे भक्तों, अगर आपने अपने मन रूपी मंदिर में राम को बसा लिया तो संसार का ऐसा कोई कार्य नहीं है जो पूरा नहीं होगा। लेकिन कमजोरी, कमी कहाँ पर है? कमजोरी हमारी यह है कि हम राम को अपने मन मंदिर रूपी, मन रूपी मंदिर में बसाते नहीं हैं, बैठाते नहीं हैं, क्योंकि मन का जो स्वभाव है वह विचरण करने का है और आपका जो कार्य है वह अपूर्ण है। उस कार्य को, कोई भी कार्य को पूर्ण करने के लिए उस अस्थिर मन को जो कभी स्थिर नहीं रहता है, उसको स्थिर करके अगर आपने अपने मन के अंदर रमा दिया और ऐसे उसको बिठा दिया जैसे मंदिर में किसी मूर्ति को बिठा देते हैं, स्थापित कर देते हैं, तो वास्तव में आपका कोई भी कार्य है दुनिया का, छोटा है बड़ा है, किसी भी तरह का कोई भी कार्य है, वह अपूर्ण हो नहीं सकता, वह पूर्ण होगा। लेकिन इस मन को राम रूपी मंदिर में आपको बिठाना पड़ेगा, तभी आपके सारे कार्य पूर्ण होंगे। आपको ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं, समझने की आवश्यकता नहीं, सुनने पढ़ने की आवश्यकता नहीं, केवल बसा लो मन मंदिर में राम। मन आपके पास है, उसको मंदिर समझ करके राम को अपने अंदर अगर आपने स्थापित कर लिया और उसके बाद में आप देखेंगे कि आपका कोई भी अहित कर नहीं सकता, आपका हित ही हित होगा, आपका लाभ ही लाभ होगा, आपको कोई हानि पहुंचा नहीं सकता, आपका यश ही यश होगा, आपको कोई अपयश दे नहीं सकता, आपका अनंत काल तक सम्मान ही सम्मान होगा, अपमान होगा ही नहीं। प्यारे भक्तों, बस केवल और केवल आपने अपने राम को मन रूपी मंदिर में जगह देनी है, बसाना है। हम तो केवल समझा ही सकते हैं, करना तो आपको ही पड़ेगा, क्योंकि माँ के पास दूध होता है, पीना तो बच्चे को ही पड़ता है। तो आशा करते हैं कि आप आज से ही नहीं, अभी से अपने मन रूपी मंदिर में राम को बसाने का प्रयास करेंगे और कोई भी ऐसा कार्य है जो आपका असंभव से भी असंभव आपको लगता हो, वह ज़रूर पूर्ण होगा।
फिर इतना खींचना।
जय श्री राम।